जय हिंद साथियों। तो एसएससी जीडी कांस्टेबल का मेडिकल इस बार कैसे हो रहा है, हार्ड हो रहा है या फिर नॉर्मल हो रहा है, ये तो मैं नहीं बता सकता, किंतु ये ज़रूर बता सकता हूँ कि पिछली बार के कंपैरिजन में अगर हम तुलना करें तो इस बार पिछली बार की तुलना में मेडिकल हार्ड हो रहा है। इस बार जो डीएमई बोर्ड है वो थोड़ा सा सख्त है, क्योंकि ऐसे ऐसे पॉइंट बने हैं जिसमें पिछली बार अभ्यर्थी पास हुए थे। इस बार तो ऐसा लग रहा है कि जैसे वो ढूंढ ढूंढ कर पॉइंट बना रहे हैं। खासकर तो जो वेरिकोज वेंस होती है उसमें मैक्सिमम लोगों का अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि वेरिकोज वेंस है ही नहीं, और वो पिछली बार फिट भी थे, फिर भी इस बार न जाने कहाँ से ढूंढ ढूंढ कर पॉइंट बना रहे हैं। किसी का वेरिकोज वेंस में पॉइंट बना है तो कोई दो किलो अंडर वेट में बना है। अब आप लोग खुद सोचिए कि पिछली बार चार से पाँच किलो तक भी ये मैनेज कर रहे थे, इस बार केवल दो केजी कम था, फिर भी जो है अंडर वेट में पॉइंट मिला है। तो वही यहाँ पर हम बात करेंगे कि पिछली बार के कंपैरिजन में इस बार मेडिकल कैसे हो रहा है, किस पॉइंट पर ज़्यादा री मेडिकल मिल रहा है और आप लोगों को क्या सावधानी बरतनी है, क्योंकि ये बात बिल्कुल सही है कि मेडिकल बिल्कुल भी आसान नहीं हो रहा है। भले ही फिजिकल में थोड़ी सी आपको रियायत दी जाए, किंतु मेडिकल जो है वो बिल्कुल भी आसान नहीं हो रहा है। मैक्सिमम लोगों को पॉइंट बढ़ रहे हैं, क्योंकि अभी एक सेंटर का मैं रिव्यू दूं तो उसमें जो है इकतालीस लोग जो है वो डीएमई के लिए क्वालिफाई हुए थे, जिसमें से केवल ग्यारह लोगों को मेडिकल में फिट किया था, बल्कि जो है तीस लोगों को री मेडिकल मिला किसी न किसी पॉइंट में। तो इस तरीके से ये रेशियो आप समझ सकते हैं कि कितना हार्ड मेडिकल इस बार हो रहा है। हालांकि अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप बेफिक्र रहिए, आप निश्चित ही पास हो जाएंगे। किंतु यहाँ पर प्रॉब्लम ये बन रही है जिनके थोड़े बहुत पॉइंट हैं और वो कैंडिडेट एक्सपेक्ट कर रहा है कि वो मेडिकल में पास हो जाएगा, तो वही एक्सपेक्टेशन उनकी बेकार जा रही है, क्योंकि थोड़े से भी प्रॉब्लम में भी ये पॉइंट बना रहे हैं। यहाँ पर मैंने आपको स्लिप भी आपको दिखाया, बहुत सारे लोगों को ऐसे पॉइंट बने हैं जो कि उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा कि ऐसे भी पॉइंट बन सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं अंडर वेट में और बहुत सारे पॉइंट बने हैं। यहाँ पर देख सकते हैं वेरिको वेरिकोसील में भी बना है, वेरिकोज वेंस में तो इस बार जो है बहुत ज़्यादा पॉइंट बन रहा है लगभग हर एक सेंटर पर। न जाने कैसे इस बार वो चेक कर रहे हैं कि वेरिकोज वेंस में बहुत ज़्यादा पॉइंट बना रहे हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कलर विजन में भी पॉइंट बने हैं। तो ऐसे ही बहुत सारे लोगों को अलग अलग पॉइंट मिल रहा है। जो सोच रहा है कि मैं थोड़े से यहाँ पर ये प्रॉब्लम है वहाँ पर पास हो जाऊँगा, तो उसे भी पॉइंट मिल जा रहा है। हालांकि रे मेडिकल में अगर आपको रियल प्रॉब्लम नहीं होगी तो आप पास हो जाएंगे, किंतु फ्रेंड्स आपको पता होगा कि री मेडिकल में थोड़ा सा डिटेल्स में चेक होता है, तो उसमें थोड़ी बहुत अगर आपको प्रॉब्लम है तो भी वहाँ पर बचना मुश्किल हो रहा है। क्योंकि देखिए री मेडिकल में क्या होता है कि वहाँ पर स्पेशलिस्ट चेक करते हैं, थोड़े से भी अगर पॉइंट बने हैं, थोड़ा सा भी आपको प्रॉब्लम है और उन्होंने बता दिया कि हाँ ये रियल में प्रॉब्लम है, थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो भी अगर वो जो फेल करने का पॉइंट होगा तो आपको री मेडिकल से भी बाहर कर देंगे। तो इसलिए जो है पिछली बार की अपेक्षा इस बार मेडिकल टफ हो रहा है, ये बात बिल्कुल सही है। और देखिए, हो सकता है कि आपके सेंटर में ऐसा ना हो रहा हो, किंतु मैक्सिमम सेंटर का यही रिव्यू आया है कि थोड़ी सी भी रियायत नहीं दे रहे हैं। बाकी फ्रेंड्स, नई भर्ती की भी तैयारी करते रहिए, क्योंकि इस भर्ती का कुछ भरोसा नहीं, अभी फाइनल रिजल्ट भी आना है, तो नई भर्ती आपके सामने है, तो उसकी तैयारी आप ना छोड़िए, आप लोग स्टडी करते रहिएगा, कुछ भी हो जाए मेडिकल आप देख कर आइए, क्योंकि बाद में अगर आप पढ़ाई छोड़ देंगे और हो सकता है कि किसी कारण से आप भर्ती से बाहर हो तो आपको बहुत दुख होता है। और नई भर्ती की तैयारी के लिए बेस्ट बुक के बारे में बात करें तो चक्षु प्रकाशन की बुक आपको मिल जाती है।
मैथ में अगर आप फुल स्कोर करना चाहते हैं तो बेस्ट बुक आपको चक्षु प्रकाशन की मिल जाती है। इस बुक में आपका संपूर्ण सिलेबस कवर किया गया है, हर एक चैप्टर को कवर किया गया है और इसमें प्रीवियस ईयर के सभी प्रश्न चैप्टर वाइज दिए गए हैं। जैसे ये एक पहला चैप्टर हो गया नंबर सिस्टम का, तो नंबर सिस्टम का जो भी कंसेप्ट है वो सारे कंसेप्ट है। उसके बाद प्रीवियस ईयर में इस चैप्टर से अब तक जितने भी प्रश्न बने हैं उन सभी प्रश्नों को इसमें दिया गया है। तो इससे अच्छा आपके लिए और क्या ही हो सकता है कि एक चैप्टर का प्रीवियस ईयर के एक भी प्रश्न आपसे नहीं छूटेगा। और फ्रेंड्स, इसी तरीके से इसके चारों सेक्शन के, Hindi के भी, जीएस के भी, REASONING के भी बुक इसी तरीके से चैप्टर वाइज प्रीवियस ईयर के बेस पर तैयार किए गए हैं, जिसको लेकर आप अपनी तैयारी को और भी बेहतर कर सकते हैं। तो आप चाहे तो ये चारों कम्बो भी ले सकते हैं। तो बाई करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इन बुक को बाई कर सकते हैं। बहुत ही मिनिमम प्राइस पर ये आपको मिल जाएगा।
बाकी यहाँ पर देखिए कुछ और भी पॉइंट बने हैं, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ चेस्ट में इनका प्रॉब्लम है। उसके बाद होमोराइड्स अर्थात पाइल्स में भी पॉइंट बने हैं। उसके बाद अगर कोई ऑपरेशन कराया है उसका जो है वो रिपोर्ट देखते हैं कि ये पूरी तरीके से सही हुआ है या फिर नहीं, तो उसमें भी कुछ पॉइंट बने हैं। तो अलग-अलग जगह पर अलग-अलग पॉइंट बने हैं। तो ओवरऑल बात यही है कि थोड़ा सा भी ये रियायत नहीं दे रहे हैं। हो सकता है कि ये सारे अभ्यर्थी री मेडिकल में पास हो जाए। तो अगर आपको री मेडिकल मिल जाता है तो आप लोग घबराइएगा नहीं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को री मेडिकल मिल रहा है और पूरी संभावना है री मेडिकल में कम से कम पासिंग रेशियो जो है वो 50% से ज़्यादा ही होगा। अगर 20 लोगों को री मेडिकल मिला है तो इसमें से 10 से 12 आराम से पास हो जाएंगे, ये पूरी गारंटी है। क्योंकि री मेडिकल में जो है वो थोड़ी सी रियायत देते हैं अगर रियल प्रॉब्लम नहीं है। अगर रियल प्रॉब्लम है तो वहाँ पर भी बाहर कर देंगे। बाकी आप लोगों का मेडिकल कब है, आप लोगों का फिजिकल कब है, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर अब भी कुछ आपको प्रॉब्लम लगता है कि ये प्रॉब्लम, ये पॉइंट हमारा बन सकता है, तो अभी अगर आपके पास टाइम है तो उसका आप ट्रीटमेंट ले लीजिए, क्योंकि हो सकता है कि ट्रीटमेंट ले लेंगे तो वहाँ पर वो चीज़ें उनको नज़र ना आए तो वहाँ से आप पास हो सकते हैं। क्योंकि देखिए मेडिकल जो होता है सारा के सारा डॉक्टर के ऊपर डिपेंड करता है और आपकी किस्मत के ऊपर डिपेंड करता है। डॉक्टर उस समय कैसा रिएक्ट कर रहा है, कैसा डॉक्टर आपको मिला है, कौन से पॉइंट पर ज़्यादा डीप में वो चेक कर रहा है, आपकी किस्मत कैसी है, वो सारा डिपेंड करता है। क्योंकि मेडिकल में आप कुछ नहीं कर सकते। बहुत सारे लोग होते हैं जिनका ज़्यादा प्रॉब्लम होता है वो पास हो जाते हैं, और बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जिनका माइनर से भी माइनर प्रॉब्लम होता है उन्हें बाहर कर देते हैं। तो ये कुछ आपकी किस्मत पर भी डिपेंड करता है कि डॉक्टर कैसे मिले हैं, आपकी किस्मत कैसी है। अगर आपकी किस्मत होगी तो आप फिट हो जाएंगे, अगर थोड़े बहुत भी पॉइंट है। चलिए बाकी आगे जो कुछ भी अपडेट आएगा इन्फॉर्म करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए जय हिंद।